तो आज का ब्लॉग ना मैं दोपहर से स्टार्ट कर रही हूं और आज लंच में बता क्या एक नई रसे भी बना दी हूं मतलब बहुत बनाते होंगे मैंने किया था ना काली दाल और चनी की दली मिक्स करके दाल बना रही थी तो सुभी को क्या है कि उसको दाल मखनी खाना बहुत बसंद है वैसे हम लंच करने वाले सिर्फ तीन ही लोग होते हैं मतलब मैं और दो मेरे बच्चे पती देव की लंच तो साइट पर ही होता है उनक प्याज लसुन और द्रक बगेरा और टमाटर बगेरा डालके उसके बाद क्या है कि इसमें मखन थोड़ा जादा डलता है तो देखिए मसाले मेरे हो चुके हैं यहाँ पर और मखन क्युंकि हमने दुकान से लाया था तो मखन यहां पर बचा था तो मेरे दिमाग में ऐसे कि द जालती है दल बड़ी चनी की दली जाऊ और वैइसे कौई राजमा के साथ बनाते हैं और गडर्च से को ऐसे सिंगल भी बना लिटे है कई चनी तो यह पहले हमारा धनिया पर दम टूटा घरम साला ठीक है नितो थन्डा है पर इस गरम साला पर एट्स गरम साला थेट तो पर इसमी एट है गई नहीं, नहीं, बुद्ध इसमें बहुत इंपोड़न चीज, मम खान, मम खान, ठीक है, 2 टिकी, वैसे इसको पिगलागे डालते हैं, पट मैं ऐसे घ्याता ही, जो दम आ टीकी, तो एक और चीज इसमें डालेंगे, एक और चीज डालेंगे, वह है लिए, फ्रेस क्रेम, तो कि यह मलाई में रोज टौर करती हूँ जैसे दूद लाती है दूद मेंसे मलाई निकल जाती है तो मैं इसको स्टौर कर लेती हूँ पिर इसका मकन बिना देती हूँ और मकन जादा दीन टिक्षे गा नहीं तो फिर मैं इसका गी बना देती हूँ तो बस इसके अंदर देखे मलाई मैंने डाल दी है और डाल मकनी हमारी तयार है अब दनिया मेरे पास थानी ज़्यादा बस दो तीन पते मिले मुझे दनिया के तो वही मैंने इसके अंदर डाल दिये वैसे अभी पुछेंगे वैसे दाल अच्छी बनी थी मतलब वैसी तो नहीं जैसे होटल में बनती है कि इसमें इतना ज्यादा मक्कन नहीं था मकन की सिर्फ दो इटिके थी छोटी छोटी तो फिर भी चली सुबी से एक्सपिरेंस ले लेते हैं चल खाके देख जारा कैसे बनी है सच बताई ओ जैसे बनी हो जूट नी बताना है और आसी थीज़ीना करता है जर्फ इतनी जल्दी का अन खाता है वही थोड़ा राम से खाकर ही गले में न भस जाए सबर नी ओरा उच्छी मनी है नमक लमक एक दम चाहिए मकन एक दम शाहि है जैसे हमने होटल में इता है जा लग रही है जैसे हमने होटल में तो है जैसे हमने तेस्ट आप पारें जाए है किसीज के में सब्सक्राइए तो तो यह बनाई तो लंच तो हो गया आप है बारी बरतनों की तो बरतन तो इतने जादा हो जाते हैं कि क्या ही बताओं आपको जैसे पता ही होगा बोलने को तो हम तीनी आदमी जैसे दोपैर में होते हैं तो फिर भी बरतन इतने जादा हो जाते हैं कि यह दोपैर के ही हैं सुबह के सुबह हो जाते हैं दोपैर के दोपैर हो जाते हैं और शाम के फिर साम के लिए अलग से होते हैं तो मेरे धुल के अभी उसके बाद है बारी दिखिए मैं अंदर से बहु पहनी है क्योंकि ठंड बहुत है और इससे सिंगल यह फ्लीज का अपना हाईने कंदर से पहन लिया और अभी मैं जाओं कि कपड़े सुखानी क्योंकि मैंने कपड़े से दोखे रखे हैं देखो आपको दिखेंगे यह जैसे वासिंग मसीन में निसुखाया होता वैसे यह वैसे यह सुखे हुआ दिखेंगे मतलब इतना पानी निन में रहेगा बो पता क्यूं जैसे मैं दोती हूं न कपड़े उसके बाद मैं इनको टांके रख देती हूं निचोड़ूंगी और मतलब जादा नहीं निचोड़ती हूंको फिर ऐसे या तो नलके के उपर रख दो या किसी उच्ची जगा पर रख दो या बाल्टी के उपर रख दो तो इस तरह से क्या होता है कि हमारे जो कपड़ी है ना दौस-पंदर मिनिट रख होगे तो पानी उनसे सारा निकल जाता है और फिर कपड़ी बिल्कुल बॉसिंग में सीन की तरह सुखते हैं चलिए अब इनको सुखाना अब कर दो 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 कपड़े सुखाने के बाद मैं आ गई हूं अभी अंदर और अभी शीवा की वर्क्षीट ने बनाई थी क्यूंकि आज उसका एक्जाम है तो एक्जाम के लिए पहले वर्क्षीट बनानी पड़ती है उसमें कर दो कर दो कर दो अच्छे से लीक सके और उनको जिग्यासा होई कि यह क्या है इस तरह से बनाती है और मेरे लिए ना इस अब बड़ा प्रजेक्ट होता है इसको पढ़ाना कि यह लिखता नहीं है पर अब काफी फरक इसको पढ़ गया है देखीए जैसे बोलते हैं तो लिख लेता है अब से 70% फरकस को पढ़ गया धको अपर केस E very बात चुर्च हटी हुख हाँ और डाँ से पीच में भी हएं बनाऊ और निचे भी ऑजुन्टर लाइन कौण सा लेटर लिखा आपने हीं कौण सा लेटर लिखा प्रकस लेटर वाँ पेपर तभ हो गया, फाइल इसने पूरा कर दिया अब गाने का रहा हरा है और सुब्रीक पर वाँ पर चाहरा है और पहां पेट सुब्हीं के वाई है और सुब्ही क्यों के वाट बार है? अब जल्दी से ना जल्दी आड़ा तेरी बारी आगी लागा तो शुबी का भी रिवीजन हो रहा है और इसका रिवीजन लिकरवाना भी जरूरी होता है जब भी इसके अख्जाम बगएर होते हैं तो मुझे रिवीजन इसका मैं इसी तरह से कराती हूं और वाकि इसके बाद इसका पेपर भी लग जाएगा थोड़ी देर में तो इसी के साथ मैं इस ब्लॉग को यहीं पर ही खतम कर रही हूं I hope आपनी ब्लॉग इन्जॉय किया होगा Thank you